नमस्कार, मैं हूं मृत्युंजय चौहान और आप मेरे साथ देख रहे हैं SPN9news। बात करेंगे महाराष्ट्र के, महाराष्ट्र की गरमाई हुई सियासत की। सियासत क्यों गरमाई हुई है? क्योंकि वहां पर पात्रा चौल को लेकर जो एक बहुत बड़ा घोटाला सामने आया है, 1034 करोड़ रुपए का घोटाला, और उसमें साम-, नाम सामने आया है संजय राउत की पत्नी और संजय राउत के बहुत करीबी प्रवीण राउत का। प्रवीण राउत संजय राउत के दोस्त हैं और उनका उस घोटाले में बहुत बड़ा अहम योगदान बताया जा रहा है। ऐसा बताया जा रहा है कि 43 एकड़ की ज़मीन में जहां पर 672 किराएदार रहते थे, उनके चलते वहां पर उस एरिया को रीडेवलपमेंट करने के लिए डाला गया था और उसका, उसका कहीं ना कहीं उसको दिया गया था प्रवीण राउत को। प्रवीण राउत को उसका जिम्मा दिया गया था, लेकिन पैसे भी ले लिए गए और उस इलाके को दोबारा से रीडेवलप नहीं किया गया। इसी के चलते जहां पर जो पात्रा चौल नाम की जो जगह है, जहां पर ये सारी चीज़ें होनी थी, वहां पर हज़ारों करोड़, करोड़ों रुपए का घोटाला किया गया। और इसी वजह से ऐसा देखा गया कि लगातार ईडी की जांच हुई और ईडी की जांच में प्रवीण राउत की 9 करोड़ रुपए की संपत्ति को कुर्क किया गया, तो वहीं, अ, संजय राउत की पत्नी की 2 करोड़ रुपए की संपत्ति को कुर्क किया गया। लेकिन इस पर संजय राउत का जिस तरह से बयान सामने आया है, हमने ल-, हम लगा था कि जिस तरह से चीजें निकलकर सामने आई है संजय राउत कॉर्पोरेट करने की कोशिश करेंगे, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। संजय राउत की जो प्रतिक्रिया सामने आई वो बेहद चौंकाने वाली थी और जो इस वक्त सियासी समीकरण भी इसको लेकर बन रहे हैं उस पर भी चर्चा करेंगे। उसके लिए मेरे साथ मौजूद है मेरी सहयोगी मेघा। तो मेघा, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे इस प्रोग्राम में।
जी जी बिल्कुल।
तो मेघा, आप जिस तरह से हमने बताया कि अभी जो लगातार ज-, जो चीज़ें निकलकर सामने आ रही थी, जिस तरह से संजय राउत की पत्नी को भी इसका भी नाम इसमें सामने आया है, तो संजय राउत का जो रिएक्शन सामने आया है वो बहुत चौंकाने वाला है, क्योंकि ऐसा लगा था कि ईडी जिस तरह से जांच कर रही है, हो सकता है संजय राउत उसमें ईडी का साथ दे, लेकिन वो उन लगातार बीजेपी पर पल-, पलटवार कर रहे हैं। आखिर ऐसा क्यों कर रहे हैं संजय राउत?
सबसे पहले तो मृत्युंजय बहुत बहुत स्वागत, धन्यवाद आपका। और आपने यहाँ पर मृत्युंजय बात की कि संजय राउत का जो रिएक्शन निकलकर सामने आया है वो इतना ज़्यादा खिलाफ क्यों है, तो आप, अ, बीते करीब एक या डेढ़ साल तक मृत्युंजय अगर ईडी से जुड़े मुकदमे उठाकर देखेंगे या फिर आप यहाँ पर एनसीबी से जुड़े मुकदमे उठाकर देखेंगे तो इन दोनों को फिलहाल भाजपा के साथ काफ़ी ज़्यादा जोड़ दिया गया है। अब ये भी कहा जाता है, या जो विपक्षी दल हैं जिन पर शिकंजा कसा जाता है, अ, नारकोटिक्स के ज़रिए या फिर, अ, ईडी के ज़रिए, ये तमाम नेता कहते हैं, इनकी बयानबाजी यही होती है कि ये जो दोनों एजेंसियां हैं ये काम कर रही हैं भाजपा के लिए। अगर संजय राउत का मैं बयान सुन रही थी अभी, तो उनका कहना है कि मैं अडानी नहीं हूँ, मैं नीरव मोदी नहीं हूँ, मैं डर कर भागने वाला नहीं हूँ। मतलब उनको ऐसा लग रहा है कि जो ईडी है वो भाजपा के इशारों पर काम कर रही है।
मेघा, अगर वो कहते हैं कि मैं डरकर भागने वाला नहीं हूं तो फिर इस तरह के बयान क्यों देते हैं? अगर वो देखिए डरकर भागने वाला नहीं हूं तो मतलब तो ये हुआ ना कि साथ मिलकर कॉपरेट करेंगे और जो जांच होगी निष्पक्ष जांच, निष्पक्ष तरीके से जांच होगी।
यहाँ पर मैं आपको थोड़ा सा टोकना चाहूंगी, जो उन्होंने बात कही है कि मैं डर के भागने वाला नहीं हूँ, ये डर उन्होंने उनको, उनका ये कहने का मतलब है कि उन्हें और उनकी पत्नी को भारतीय जनता पार्टी जो है वो ईडी के जरिए फंसा रही है और ये खुले तौर पर वो बीजेपी पर बयानबाजी कर रहे हैं। उन्हें लग रहा है कि भाजपा जो है उन्हें डरा रही है, उनकी पत्नी को फंसा रही है और इसी को लेकर उन्होंने ये बयान दिया है कि मैं भाजपा से या फिर इस एजेंसी के गलत इल्जामों से डरने वाला नहीं हूँ। वो मानने को तैयार ही नहीं है कि इस तरह के घोटालों में, और आपने बात की इस पात्रा घोटाले की, तो मैं आपको बता दूं कि एक हज़ार चौंतीस करोड़ रुपए का ये घोटाला था मृत्युंजय, जहां पर जो डेवलपमेंट के लिए जमीन अलॉट की गई थी, जिसका डायरेक्टर यहां पर प्रवीण राउत को बनाया गया, उन्होंने क्या किया है कि जमीन के छोटे-छोटे हिस्से जो है बड़े-बड़े बिल्डर्स को बेचे हैं और उसके आधार पर आज जब ईडी इस पूरे मामले की छानबीन नए सिरे से कर रही है तो प्रवीण राउत पर शिकंजा कसा गया, खाता बही निकला तो संजय राउत की पत्नी का नाम आया। अब संजय राउत का कहना है कि जी भाजपा उन्हें फंसा रही है और आप भी जानते हैं कि संजय राउत पहले भी सुशांत केस की आप बात कर लीजिए या फिर आप यहाँ पर आर्यन खान केस की बात कर लीजिए, तो संजय राउत पहले से भी भाजपा पर, एनसीबी पर और ईडी पर लगातार बयानबाजी करते रहे हैं।
लगातार बयानबाजी संजय राउत करते रहे और संजय राउत की जिस तरह से प्रतिक्रिया इस वक्त निकलकर सामने आई और जिस तरह से संजय राउत लगातार देखिए भाजपा सरकार को घेरते रहे हैं, क्योंकि देखिए एक वक्त पर यही दोनों पार्टियां एक साथ सत्ता चला रही थी महाराष्ट्र में, लेकिन सत्ता की भूख कहीं ना कहीं शिवसेना को सलाह से अलग ले गई जहां पर बीजेपी चल रही थी। अब बीजेपी केंद्र में काबिज है और शिवसेना सरकार में है, लेकिन कांग्रेस और एनसीपी के साथ गठबंधन के साथ। लेकिन जिस तरह से देखा गया कि संजय राउत लगातार फिर भी कई मुद्दों को लेकर हमलावर रहते हैं और ये जो ईडी का जो नया मसला निकलकर सामने आया है, ये कई सवाल और खड़े करता है। सवाल ये भी खड़े करता है कि जिस तरह से उनकी संपत्ति को कुर्क किया गया और जिस तरह से जो बात कही गई कि घोटाला था उसकी, उससे उनकी पत्नी के तार जुड़े हुए थे। मेघा, कुछ वक्त पहले भी ऐसी चीजें निकलकर सामने आई थी, कुछ वक्त पहले भी उनकी, उनके खिलाफ ईडी की जांच बिठाई गई थी, लेकिन उस वक्त भी संजय राउत के ऐसी तेवर नजर आए थे, लेकिन उस वक्त जांच में कुछ खास पता नहीं चला था और ये दूसरी बार उन पर जांच बैठना ये तो दिखाता है कि कहीं ना कहीं एक बायस्ड पॉलिटिक्स करने की कोशिश की जा रही है।
अब देखिए मृत्युंजय, आप यहाँ पर इस बायस्ड पॉलिटिक्स की आपने बात की, तो आप ज़रा इस पॉलिटिक्स के तार जो हैं आप पंजाब के इलेक्शन से जोड़कर देखिए, आप यहाँ पर यूपी पर आइए, इत्र वाला आपको कांड ज़रूर याद होगा, इत्र व्यापारी वाला। तो देखिए क्या होता है कि घोटाले हर देश, हर राज्य में इस वक्त हमारे देश के हो रहे हैं, कोई राज्य हमारे देश का ऐसा नहीं है जो दूध से धुला हुआ है। आप, आप भी जानते हैं हर जगह भ्रष्टाचार के जो मुद्दे हैं वो सुनने में आते हैं। हाँ, लेकिन हैरानी जनता के तौर पर मुझे भी होती है कि ये तमाम मुद्दे और ये तमाम घोटाले चुनाव से पहले ही क्यों सुनने में आते हैं। आप भी जानते हैं इत्र व्यापारी का जितना भी ज्यादा संपत्ति, जितने ज्यादा गैरकानूनी तरीके से उनका धन प्राप्त हुआ, वो यूपी में चुनाव से पहले काफी ज्यादा ज्यादा जोरों शोरों के साथ ये मुद्दा सुनाई दिया। बाद में बीजेपी की तरफ से कहा गया कि ये तो अखिलेश यादव के करीबी हैं, अखिलेश यादव ने कहा जी हमारा कोई लेना देना नहीं है। तो कुल मिलाकर मेरा कहना ये है कि कहीं ना कहीं अब हम ये कह दें कि भाजपा भारतीय जनता पार्टी का इससे कोई लेना देना ही नहीं है, तो देखिए ये गलत होगा, क्योंकि पहले भी इस तरह की जांच आप बैठ चुके हैं।
यानी बायस्ड पॉलिटिक्स है थोड़ी सी।
मतलब बिल्कुल बायस्ड पॉलिटिक्स है, और ये बायस्ड पॉलिटिक्स अब हम यहाँ पर सिर्फ बीजेपी के नजरिए से ना देखें। आप देखिए पलटवार भी तो होता है, जब इत्र व्यापारी के तार भाजपा के साथ जुड़े हुए नजर आए तो अखिलेश यादव ने भी तो जमकर पलटवार किए। तो कुल मिलाकर संजय राउत जो है उनका मसला जो है ये है कि ईडी जो है वो अब बीजेपी की एजेंसी बन गई है। उनका कहना है कि बीजेपी के इशारों पर काम कर रही है, और कुछ ऐसे ही इल्जाम एनसीबी पर भी लगते रहे हैं। लेकिन फिलहाल महाराष्ट्र में ये मुद्दा काफी ज्यादा गरमाया है, क्योंकि संजय राउत एक बड़ा नाम है और घोटालों से अगर उनकी पत्नी के तालमेल जुड़े हुए नजर आते हैं तो कई तरह के सवाल उन पर उठते हैं। और आप भी जानते हैं किस तरह से महाराष्ट्र में शुरुआत से ही जब से वहां पर भाजपा को साइडलाइन करके अलायंस बनाया गया और गवर्नमेंट बनी, तो जितने बड़े-बड़े नेता हैं वहां पर वो पहले से ही निशाने पर रहते हैं।
वो पहले से ही निशाने पर रहते हैं। लेकिन एक चीज़ आखिरी सवाल में मेघा से ये लेना चाहूँगा हमारे दर्शकों के लिए कि हम जब भी कोई सेंट्रल एजेंसी किसी बड़े नेता की तरफ रुख करती है, कोई भी सेंट्रल एजेंसी किसी बड़े नेता की तरफ छापा मारती है, तो उस पर बायस होने के आरोप ही क्यों लगाए जाते हैं मेघा? भले ही देखिए टाइमिंग होती है कि चुनाव से पहले की बात है, चुनाव के बाद की बात है, या फिर विपक्ष के दलों की बात है, तो सिर्फ ऐसे नेताओं पर, सेंट्रल एजेंसीज पर ये आरोप क्यों लगते हैं? ऐसे आरोप ऐसे क्यों नहीं लगाया जाता? और संजय राउत की तरफ से ऐसा क्यों नहीं कहा गया कि मैं जब तक सारी जांच नहीं हो जाती सबका साथ दूंगा? इसी के साथ साथ अगर उनकी पत्नी के अकाउंट में पैसे ट्रांसफर किए गए तो उसके बारे में भी उन्होंने कोई बड़ा बयान नहीं दिया, बल्कि वो तो लगातार आरोप लगा रहे हैं ईडी के ऊपर।
देखिए मृत्युंजय, जब आप ये सवाल करते हैं तो देखिए सबसे बड़ा सवाल तो भारतीय जनता पार्टी पर उठता है ना। ये वही संजय राउत है जो एक वक्त पर जो है भाजपा के पक्ष में भी कई तरह के बयानबाजी दे चुके हैं। ऐसा नहीं है कि हमेशा से वो भाजपा के खिलाफ ही रहे हैं। आप अगर पंद्रह साल पहले की उनके कुछ बयानबाजी देखेंगे, अब क्या होता है कि जब तक आप भाजपा के साथ अलायंस में हैं एवरीथिंग इज फाइन, आप जरा सा उनके खिलाफ गए तो आपके खिलाफ इस तरह क्या है कि सरकार बहुत ज्यादा मायने रखता है मृत्युंजय यहाँ पर समय, आप किस समय पर इस तरह के कदम उठा रहे हैं, किन परिस्थितियों में आप इस तरह के एक्शंस ले रहे हैं, ये सब बहुत ज़्यादा मायने रखता है। लेकिन संजय राउत के लिए मैं यहाँ पर एक ही जो है सलाह देना चाहूँगी कि आप देखिए एक बड़ा नाम है, आपको जनता सुनती है, जनता आप पर विश्वास करती है, तो आपके परिवार पर अगर उंगली उठी है, चाहे आपकी पत्नी पर ही जो है इस तरह की उंगली उठी है, तो आप जो है उसकी निष्पक्ष जाँच होने दीजिए। आप ज़रूर कहिए देखिए बाद में आपकी जो वाइफ है उन्हें क्लीन चिट मिल जाए तो बात अलग है, क्योंकि प्रवीण राउत की आपने बात की तो उनको भी तो जमानत मिल चुकी है। आपकी वाइफ को जो है बाद में क्लीन चिट मिल जाए तो that's a different thing, that's good for you. लेकिन अभी फिलहाल के लिए आप जो है आरोप प्रत्यारोप का दौर अपनी जगह है, जांच होने दीजिए और सरकार के साथ कोऑपरेट कीजिए।
जांच होने दीजिए और सरकार के साथ कोऑपरेट कीजिए। और ऐसा बिल्कुल बिल्कुल सही कहा मेघा ने। और उसके बाद भी कई विकल्प बचते हैं, अगर नतीजे आपके पक्ष में नहीं आते तो आप न्यायपालिका का रुख कर सकते हैं, न्यायपालिका की तरफ जा सकते हैं, आप कोर्ट में जा आवाज़ उठा सकते हैं, हाई कोर्ट है और फिर उसके बाद सुप्रीम कोर्ट है, तो ऐसे जी
देखिए, हमारा ये देश है, यहाँ पर अगर आपके ऊपर आज कोई कानून लगाया जाता है तो आपके पास कम से कम राइट है कि you can fight for yourself, आप अपने आप के लिए लड़ सकते हैं, तानाशाही नहीं है। अगर आपको लगता है कि आपको फंसाया जा रहा है, आप आगे कोर्ट की तरफ जाइए, वहां का रुख कीजिए, न्यायिक तरीके से अपनी लड़ाई लड़िए।
न्यायिक तरीके से अपनी लड़ाई लड़ने की जरूरत है, लेकिन ऐसी बयानबाजी से सिर्फ कीचड़ उछलता है राजनीति का और लोगों के ऊपर, और लोगों का आपसे विश्वास उठेगा, क्योंकि संजय राउत एक बहुत बड़ा नाम है, सांसद हैं शिवसेना के, और जिस तरह से वो इस इस वक्त उनके ऊपर आरोप जो आरोप लग रहे हैं, बल्कि इन आरोपों का उन्हें सामना करना चाहिए, बल्कि जबानबाजी से नहीं बल्कि अपनी तरीके से लड़ाई लड़नी चाहिए। अगर उन्होंने कुछ गलत नहीं किया तो उन्हें कुछ डरने की भी जरूरत नहीं है, लेकिन जिस तरह से वो बयान दे रहे हैं कहीं ना कहीं उनके ऊपर भी कई बड़े सवाल खड़े करता है, और सवाल खड़े करता है कि क्या सच में बायस पॉलिटिक्स इस वक्त हो रही है भारत में, और बायस पॉलिटिक्स का नतीजा है कि सेंट्रल एजेंसीज पर लगातार सवाल खड़े हो रहे हैं। आप ऐसी तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहिए SPN9NEWS। नमस्कार।